श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आज मैं हम सभी के लिए माह महीने में जो उपाय किए जाते हैं, जो उपाय विशेष फलदायक होते हैं, वह उपाय की वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ यह वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होगी। तो इस वीडियो में मैं आपको चार महा उपाय बताऊँगी जिनको करने से आपको ज़रूर ही फल मिलेगा। तो शुरुआत करते हैं जल चढ़ाने की विधि से लेकर के, क्योंकि यहाँ पर कई लोग गलतियाँ करते हैं। सबसे पहला जल हमें शिवलिंग के सीधे हाथ पर जहाँ गणेश जी का निवास होता है वहाँ अर्पित करना है। उसके बाद उल्टे हाथ पर जहाँ कार्तिकेय जी का निवास होता है, उसके बाद जो अशोक सुंदरी है वहाँ पर निवास कर जल अर्पित करना है। उसके बाद जो माता पार्वती का हस्तकमल है जहाँ शिवलिंग रखा हुआ है वहाँ जल अर्पित करना है। उसके बाद जो जलहरी होती है वहाँ जल अर्पित करना है। फिर उसके बाद हमें शिवलिंग पर जल अर्पित करना है। और याद रखें कि जब हम शिवलिंग पर जल अर्पित करें तो जल की धार जो है वो एक साथ गिरे, रुकनी नहीं चाहिए। जब आपका पूजन पूर्ण हो जाए तो उसके बाद हमें जो नंदी का उठा हुआ पैर होता है वहाँ जल अर्पित करना चाहिए। और उसके बाद जब आप पूजा के बाबा के शिवालय से बाहर निकलें तो जो दहली होती है वहाँ का भी पूजन आपको करना चाहिए। इस तरह से अगर आप जल अर्पित करेंगे तो आपकी मनोकामनाएं अवश्य पूर्ण होंगी। शिव पुराण के दूसरे उपाय की बात कर लेते हैं। जैसे मैंने लिखा है तिल का महत्व। माह के महीने में तिल का दान करना बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। आप अपनी श्रद्धा के अनुसार दान कर सकते हैं। अगर आप पूरे महीने दान नहीं कर सकते हैं तो आप एकादशी प्रदोष के दिन सुबह के समय आप एक मुट्ठी तिल अपनी छत पर डालें। जितने पक्षी आपकी वो छत से तिल खाएंगे, आपके जो कष्ट हैं, जो रोग हैं, वो दूर होते जाएंगे। और इसी के साथ शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे आप तिल का या भगवान के मंदिर में आप तिल के तेल का दीपक भी लगा सकते हैं। इस ऐसा करने से आपके घर में धन संपदा वैभव हमेशा बढ़ेगा और जितने भी रोग या आने वाली जो भी कष्ट होंगे वो बहुत दूर होते चले जाएंगे। अब बात कर लेते हैं आखिरी उपाय जो कि धन संपदा वैभव को बढ़ाने के लिए है। इसमें आपको क्या करना है, आपको प्रतिदिन एक लोटा जल जो कि आप शिवालय में लेके जाते हैं, आपको एक और लोटा जल लेकर के जाना है। उसमें थोड़ा सा लाल चंदन, सिर्फ एक चुटकी आपको लाल चंदन उस जल में अर्पित करना है और उस जल को पीपल के वृक्ष के नीचे आपको रोज़ प्रतिदिन चढ़ाना है। आप देखिएगा आपके घर में धन संपदा की कमी कभी नहीं होगी। यह उपाय आपको प्रतिदिन करना है, सिर्फ रविवार के दिन आप यह उपाय ना करें। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।